Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज के इस वीडियो में लोग factorial का pratishat निकालना सीखेंगे और वह भी सबसे बेहतरीन तरीका से। जी हाँ दोस्तों, आपसे यही क्वेश्चन कम्युनिटी में पूछा गया था, जिसका अधिकतर लोग गलत आंसर बताए हैं क्योंकि उनको factorial का मतलब ही पता नहीं था। तो दोस्तों, इस पूरे टॉपिक को एक ही बार में अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो को अभी से एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि पाँच factorial का बीस pratishat कितना होगा, आपको यह बताना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि इस factorial का मतलब क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले factorial का मतलब समझते हैं। तो देखिए, factorial को इस दो चिन्ह से सूचित किया जाता है। कौन से चिन्ह से? तो एक इस तरह से यहाँ पर एल की तरह लाइन बनाया जाता है, या इस तरह से एक लाइन बनाकर यहाँ पर एक डॉट लिखा जाता है। तो यह होता है factorial का चिन्ह, ठीक है। देखिए, किसी भी संख्या के साथ इस तरह का चिन्ह लग जाएगा तो उसका मतलब क्या होगा, तो factorial. यानी यहाँ पर दो और उसके बाद इस तरह का चिन्ह लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या हो गया, तो दो factorial. उसी तरह से यहाँ पर इस तरह का चिन्ह लगाकर और यहाँ पर तीन लिखा गया है तो इसका मतलब क्या हो गया, तो तीन factorial. तो अब देखिए, दो factorial का मतलब क्या है यह समझते हैं, ठीक है। तो देखिए, दो factorial का मतलब निकालने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर दो लिखा हुआ है ना, तो सबसे पहले यहाँ पर दो लिखेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, तो यहाँ पर एक एक संख्या घटते हुए एक तक हमको जाना है और सभी को आपस में गुना कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो लिखा हुआ है तो दो लिख दिए। उसके बाद देखिए, दो से एक घटेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर एक आ जाएगा और इसको गुना कर देंगे और हमको एक तक ही जाना है, उसके बाद छोड़ देना है, ठीक है। तो देखिए, दो में एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा, यानी दो factorial का मतलब क्या हो गया, तो दो हो गया। उसी तरह से देखिए, यहाँ पर तीन factorial लिखा हुआ है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पर यहाँ पर तीन लिखा हुआ है तो सबसे पहले तीन लिखेंगे। उसके बाद देखिए, तीन से एक एक घटते हुए हमको एक तक जाना है। तो देखिए, तीन से एक पहले कौन सी संख्या होगा, तो गुना दो लिखेंगे और फिर दो से एक पहले तो एक आ जाएगा और एक तक आ गए तो यहीं तक हम छोड़ देंगे और सभी को आपस में गुना कर देंगे। तो देखिए, तीन में दो से गुना करेंगे तो छः और छः में एक से गुना करेंगे तो छः हो जाएगा, यानी तीन factorial का मतलब कितना हो गया, तो छः हो गया। तो इसको आप अच्छी तरह समझ गए हैं तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही आसान है। देखिए, यहाँ पर पाँच factorial लिखा हुआ है और उसका पूछा जा रहा है कि पाँच factorial का बीस pratishat कितना होगा। तो उसको निकालने के लिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो हम इस पाँच factorial का मान निकालेंगे। तो देखिए, पाँच factorial का मान यहाँ पर कैसे निकालेंगे, तो देखिए पाँच का यहाँ पर पाँच लिख देंगे सबसे पहले और एक एक घटते हुए एक तक जाएंगे। तो देखिए, पाँच के एक पहले क्या हो जाएगा, यहाँ पर गुना चार लिखेंगे और चार के पहले एक तीन घटेंगे, एक घटेंगे तो तीन आ जाएगा, तीन से एक घटेंगे तो दो आ जाएगा और दो से एक घटेंगे तो एक आ जाएगा और एक तक आ गए, एक तक आ गए तो यहीं तक छोड़ देंगे। यानी पाँच factorial का मतलब क्या हो गया, तो पाँच गुना चार गुना तीन गुने दो गुने एक, इसको गुना कर लेंगे। तो देखिए, पाँच में चार से गुना करेंगे तो पाँच चौका बीस, बीस में तीन से गुना करेंगे तो बीस दिया साठ और साठ में दो से गुना करेंगे तो एक सौ बीस, और एक सौ बीस बीस में एक से गुना करेंगे तो एक सौ बीस ही हो जाएगा, ठीक है। यानी पाँच factorial का मतलब है कि एक सौ बीस। तो यहाँ पर पाँच factorial का पूछा जा रहा है बीस pratishat, यानी आपसे पूछा जा रहा है कि इस एक सौ बीस का बीस pratishat निकालने के लिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर इस पाँच factorial के जगह पर आप एक सौ बीस लिख सकते हैं, या यहाँ पर क्या कर सकते हैं, चलिए सबसे पहले यहाँ पर क्या लिख देते हैं, इस पाँच factorial के निकाले हैं कितना मतलब है, तो एक सौ बीस है, तो यहाँ पर एक सौ बीस लिख दिए। इसका का का मतलब क्या होता है मैथ में, तो का के जगह पर हम गुना का चिन्ह लगाते हैं, तो यहाँ पर गुना का चिन्ह लगा देंगे, और इसका निकालना है बीस pratishat, तो यहाँ पर बीस लिख देंगे। और इस pratishat के जगह पर आप जानते होंगे जहाँ भी इस तरह से pratishat का चिन्ह आता है उसके जगह पर इस तरह से बटा में सौ लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा और इस दूसरे जीरो से यह दूसरा जीरो कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, तो यहाँ पर बारह और यहाँ पर दो बच जाएगा। तो बारह में दो से गुना करेंगे तो यहाँ पर चौबीस आ जाएगा, ठीक है। यानी आपका यहाँ पर पाँच factorial का बीस pratishat कितना निकल कर आ गया, तो चौबीस निकल कर आ गया, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर एक और क्वेश्चन देखते हैं ताकि आपको और भी इसी तरह समझ में आ जाए। तो यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है कि आठ factorial का तीस pratishat निकालना है कि कितना होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले इस आठ factorial का मान निकालेंगे। तो आठ factorial का मान निकालने के लिए हम क्या बताए हैं, तो इस आठ के जगह पर हम आठ लिखेंगे और उसके बाद आठ से एक एक घटते हुए हमको एक तक जाना है और सभी को गुना कर देना है। तो आठ से एक पहले क्या हो जाएगा, तो सात हो जाएगा, और सात से एक पहले छः, छः से पहले पाँच, पाँच से पहले चार, चार से पहले तीन, तीन से पहले दो और दो से पहले एक आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको गुना में लिख दिए और देखिए इसको हम गुना करके भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, और उसका हम तीस pratishat निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर गुना करके लिखेंगे ना तो फिर से यहाँ पर कैलकुलेशन बढ़ जाएगा, इसलिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले इस आठ factorial का जो यहाँ पर इस तरीके से गुना के रूप में ही लिख लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर गुना करके नहीं लिखेंगे, इससे आपका क्या होगा, तो कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। उसके बाद देखिए इस आठ factorial का मान तो इतना आ गया, और यहाँ पर का का मतलब क्या होता है, तो गुना। उसके बाद यहाँ पर गुना का चिन्ह लगा दीजिए और यहाँ पर तीस pratishat निकालना है तो तीस का यहाँ पर तीस लिख दीजिए और इस pratishat के जगह पर बाटा में सौ लिख देंगे इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर इस जीरो से यह जीरो कट जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या बच गया, तो यहाँ पर देखिए नीचे दस बचा हुआ है, तो इससे हम कटा देंगे क्योंकि ऊपर यहाँ पर संख्या है और नीचे दस है। तो देखिए किससे कट जाएगा, तो दो से, देखिए दो से यह दस पाँच बार में कट जाएगा और इस पाँच से यह पाँच कट जाएगा। तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, तो देखिए यहाँ पर बच गया है, यहाँ पर बराबर यहाँ पर बच गया है कितना, तो आठ बच गया, आठ गुना सात गुना छः और गुना यहाँ पर चार बच गया है और गुना यहाँ पर तीन बच गया है और यहाँ पर देखिए एक बचा हुआ है और गुना यहाँ पर तीन बचा हुआ है। तो इसको गुना कर लेंगे तो आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो चलिए इसको गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा बारह हज़ार छियानवे निकल कर आ जाएगा, ठीक है। इसको जब गुना करेंगे तो बारह हज़ार छियानवे निकल कर आ जाएगा और यही आपका कितना का होगा, तो आठ आठ factorial का तीस प्रतिशत आपका बारह हज़ार छियानवे निकल कर आ गया, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप factorial का प्रतिशत बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है कि चार factorial का दस प्रतिशत कितना होगा, इसको सॉल्व करके आप इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।